नमस्कार दोस्तों, आज एक kilowatt off grid solar system का installation है, solar panel का connection और inverter जो है 24 वोल्ट inverter एक्साइड का, इसका connection कैसे होगा और इससे क्या-क्या चला सकते हैं। सो दोस्तों, मेरा नाम संजय हुआ और आज हम लोग आए हैं हाता में एक सीमेंट फैक्ट्री है, इस पे आज जो है एक kilowatt off grid solar system लगाने के लिए। तो हम लोग जो है कंपनी का गेट के बाहर पहुंच चुके हैं और ये कंपनी का गेट है। अब इस छोटे गेट से जो है एंट्री करना है। तो ये हमारा solar panel battery जो है एक्साइड सोलर ट्यूबलर यहाँ पे नीचे रखा हुआ है। अब इसको जो है शिफ्ट करना है, छत पे जाके ये system लगेगा। तो दोस्तों स्ट्रक्चर जो हम लोग जो है छत पे लेके आ चुके हैं और पैनल भी जो है लेके आ चुके हैं और battery और inverter जो है वो रूम पे रहेगा नीचे। तो तीन solar panel है, 335 वाट का शोभा का solar panel है। और ये इस तरह से यहाँ का लोकेशन है, बहुत दिनों से बंद पड़ा हुआ है ये फैक्ट्री, तो यहाँ पे ग्रिड नहीं है, इसीलिए जो है solar system लगाया जा रहा है। तो हम लोगों का जो है स्ट्रक्चर रेडी हो रहा है और इस तरह का solar panel का स्ट्रक्चर जो होता है install करना बहुत ही इजी होता है। और इस साइड का राफ्टर को जो है हम लोग लगा लेते हैं, तो इस तरह से ये सेट होगा। और इसके बाद इसको जो है नट बोल्ट से बढ़िया से टाइट कर देना, मतलब सारे नट बोल्ट जो है आपको लगा देना है इस। और ये system जो है यहाँ पे एक्साइड का complete setup, solar panel सिर्फ जो है वो शोभा का है, inverter एक्साइड का है, पीडब्ल्यूएम inverter है और battery जो है सोलर ट्यूबलर है, 200 एम्पियर का दो सोलर ट्यूबलर battery है। और solar panel का connection कैसे होने वाला वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो ये जो हमारा लग रहा है अभी परलिन, इसको परलिन कहते हैं और इसको भी जो है नट बोल्ट से टाइट कर दे। और फिर दूसरे वाले परलिन को भी जो है लगा दिया। थोड़ा video को जो है फास्ट फॉरवर्ड किए हुए हैं, नहीं तो video जो है बहुत लंबा हो जाता। तो इस तरह से आप परलिन को दोनों साइड का नट बोल्ट को जो है टाइट कर देना। तो ये तीन पैनल का स्ट्रक्चर जो है ये रेडी हो गया और इसको है जो है अभी कसा जा रहा है। और ये हमारा स्ट्रक्चर जो है अभी रेडी हो चुका है। नीचे जो है नीचे फाउंडेशन भी बनाना, मतलब जाम करना है। अब solar panel लगाया जा रहा है। तो सबसे पहले बीच सेंटर में solar panel लगाएंगे तो आपका साइड वाला solar panel जो है वो आसानी से बैठ जाता है।
तो पहले बीच वाला solar panel को हम लोग जो है लगा लेते हैं और दूसरा solar panel लेके आ गए हैं, यहाँ पे रेडी कर दिए हैं और इसको भी हम लोग जो है अभी लगाएंगे। तो बीच वाला solar panel आप अगर सबसे पहले लगाते हैं तो उसमें क्या होता है कि आपका पैनल का जो है वो होल मैच कर जाएगा और बाकी बचा दो solar panel जो है उसको लगाते समय आपको प्रॉब्लम नहीं होगा। तो इस तरह से जो है इसका हम लोग लगा लिए हैं solar panel. और ये स्ट्रक्चर जो है ये तीन solar panel का स्ट्रक्चर है। तो अब हम लोग जो है दूसरे solar panel को लगाने वाले हैं। तो solar panel को जब भी आप उठाए या रखे उसको प्यार से रखना, आराम से, ताकि जो है वो क्रैक ना हो या टूटे नहीं। तो इसके बाद इसका नट बोल्ट भी आपको कस देना है ताकि solar panel नीचे ना आ जाए। तो दोस्तों ये जो off grid solar system लग रहा है यहाँ पे जो है एक सीमेंट प्लांट है और सीमेंट प्लांट जो है वो आठ से नौ साल से बंद है। आठ नौ साल से जो है ये प्लांट बंद है। तो यहाँ पे बिजली नहीं है, तो बिजली जो है काट के रखा गया, बिजली यहाँ दिया ही नहीं है। तो यहाँ पे इस ऑफिस बिल्डिंग का लोड जो है इसी से चलेगा। और ये तीसरा solar panel भी जो है हम लोग ने लगा दिया और ये रेडी हो चुका हमारा solar panel. अब इसका फाउंडेशन जो है वो जाम करना है, नीचे इसका बेस जो है वो जाम करना है। तो उसको जो है ढलाई कर दिए हैं, क्योंकि ये अभी जो है इस तरह से ढलाई किए हैं, कुछ दिन बाद जो है यहाँ से शिफ्ट हो जाएगा दूसरे ऑफिस पे, इसीलिए उतना मजबूती से जो है ढलाई नहीं किया और इसका वायरिंग जो है वो हो गया। तो इस तीनों solar panel का जो connection होगा दोस्तों, ये तीनों का आपका पैरेलल में होगा, मतलब तीनों पॉजिटिव, तीनों solar panel का पॉजिटिव एक साथ, तीनों solar panel का नेगेटिव एक साथ। और ये दोनों केबल जो है ये inverter में चला जाएगा आपका। inverter में जहां आपका पॉइंट होगा सोलर का connection देने का, वहां पे चला जाएगा। और ये छत है और उसका भी हम दिखाएंगे कि inverter में solar panel का connection कैसे होगा, ताकि आप खुद भी कर सकते हैं एक किलोवाट का off grid solar system install. तो ये हमारा battery है, battery और inverter, तो इसको हम लोग अभी खोलते हैं बॉक्स। और ये inverter जो है दोस्तों एक्साइड का 1500 वीए का inverter है, solar inverter है और ये पीडब्ल्यूएम inverter है। और battery जो है ये सोलर ट्यूबलर है, 60 मंथ वारंटी है इसमें।
सोलर ट्यूबलर, एक साइड सोलर ट्यूबलर है और ये inverter है। inverter के साथ जो है एक केबल दिया है battery को सीरीज करने के लिए। और battery के साथ आपको जो है नट बोल्ट और ये गैस देखने को मिलता है जिसपे आपको वाटर लेवल, battery का वाटर लेवल आप इससे देख सकते हैं कि कितना डिस्टिल वाटर है हमारे battery में। तो ये सारे जो है अभी हम लोग फिट फिट करने वाले हैं। तो दोस्तों हम लोग ने जो है battery को रख दिया एक पटरे के ऊपर में। तो हमेशा battery को जो है आप ज़मीन पे ना रखें, क्योंकि battery ज़मीन पे रहने से battery डिस्चार्ज होता है। और inverter को लाके हम लोग जो है इस साइड में रख देते हैं। तो inverter और battery जो है अपनी जगह पे पहुंच चुका है। और अभी जो है ये गेज लगा रहे हैं, इंडिकेटर जो है आप इसको इंडिकेटर भी बोल सकते हो। बहुत सारे लोग बोलते भी है कि ये इंडिकेटर है। तो ये वाटर लेवल का गेज है, इससे आपका battery में कितना पानी है वो पता चलता है। और battery में कितना पानी होना चाहिए ये भी मैं आपको बताऊंगा कि battery में कितने पानी होना चाहिए ताकि आपका battery जो है बढ़िया से चार्ज हो। battery में अगर आप पा, ज़्यादा पानी डाल देते हो तो उस कंडीशन में भी आपका battery जो है बढ़िया से चार्ज नहीं होता और आपका battery जल्दी डिस्चार्ज हो जाता है। तो सारे इस तरह से आपको जो है वाटर लेवल का गेज जो है आपको लगा लेना है। और उधर जो है भाई हमारे inverter को जो है connection कर रहे हैं सीरीज में। सीरीज का मतलब एक battery का पॉजिटिव और दूसरे का नेगेटिव में जाके जोड़ना है। और यहाँ पे लिखा हुआ है इसका वारंटी सिक्सटी मंथ। अभी एक साइड में जो है इसी तरह से आपको वारंटी देखने को मिल जाता है। और ये हो गया हमारा सीरीज connection. एक battery का पॉजिटिव और दूसरे का नेगेटिव ले लेते हैं तो ये हो जाता है सीरीज connection. और इस तरह से गेज जो है सारा हम लोग लगा दिए। और यहाँ नीचे देख सकते हैं गेज में रेड कलर का दिया है और ऊपर में जो है ग्रीन है। तो ग्रीन से ज़्यादा भी आप पानी मतलब ना डालें, आपका गेज जो है वो ग्रीन से ऊपर भी नहीं होना चाहिए और रेड जो है रेड से नीचे भी आपका नहीं होना चाहिए, वो गेज रेड कलर का नीचे भी नहीं आना चाहिए। तो सब में वाटर लेवल जो है अभी ठीक है, क्योंकि ये battery जो है ये न्यू है। तो अब करते हैं inverter का जो दो battery का जो केबल है inverter से निकल के आता है नेगेटिव और पॉजिटिव, तो आप देख सकते हैं उसको जैसे ही लगा दिया हमारे inverter में जो है वो लाइन आ गया। और यहाँ पे आप देख सकते हैं पच्चीस वोल्ट आपका दिखा रहा है। एक battery जो है हमारा बारह वोल्ट का है, तो डबल battery को अगर आप सीरीज़ करते हैं दो battery को, तो वो सीरीज़ करने से जो है वोल्टेज बढ़ जाता है। और battery में जो केबल connection होगा उसका बढ़िया से आपको टाइट कर देना है। ये inverter से जो रेड वाली केबल आया है ये आ गया पॉजिटिव में और ये वाली नेगेटिव में, और इधर में भी आपको जो है नेगेटिव और पॉजिटिव को एक साथ में connection कर देना है।
अब आते हैं inverter की ओर। तो inverter में देख सकते हैं inverter में जो है बिजली करंट आ गया है। अब ले लेते हैं सोलर का केबल जो सोलर से आया है। तो ये दोनों केबल जो है ये सोलर से आया है, एक पॉजिटिव है एक नेगेटिव है। तो ये दोनों केबल को जो है हम लोग अभी inverter में connection करने वाले हैं। तो अभी हम लोग जो है इसको केबल को छील लेते हैं, लग वगैरह सब कुछ लगा लेते हैं। इस पे जो है पिन टाइप का लग लगेंगे। और और अगर दोस्तों आपका अगर सोलर से आया हुआ केबल दोनों सेम है तो आपको जो है क्लेम मीटर या मल्टीमीटर से जो आपको चेक कर लेना है कि कौन सा पॉजिटिव है और कौन सा नेगेटिव है। तो अब हम लोग जो है solar panel का जो वायर आया है पॉजिटिव और नेगेटिव उसको हम लोग लगा रहे हैं। तो सबसे पहले जो है पॉजिटिव को लगा लेते हैं। तो आपको inverter का बैक साइड में पीबी लिखा होगा, यहाँ पे जो है आपको पॉजिटिव और नेगेटिव का मार्किंग भी किया हुआ, तो आपको पॉजिटिव को पॉजिटिव में लगा लेना है और नेगेटिव को नेगेटिव। तो ये हमारा पॉजिटिव जो है वो लग चुका है inverter में और ये पॉजिटिव लग गया। अब हम लोग इस पे लगाते हैं नेगेटिव वाला केबल। तो इसको पहले हम लोग जो है इसका स्क्रू को ढीला कर लेते हैं और वायर को जो है नेगेटिव वाले को यहाँ पे लगाना है। तो और इसका आपको बहुत ही सावधानी से लगाना है क्योंकि पॉजिटिव और नेगेटिव अगर आप एक साथ पकड़ लेते हैं तो डीसी करंट जो है आपको पकड़ के ही रखता है, छोड़ता नहीं है। एसी जो है आपको फेंक देगा, पर डीसी डायरेक्ट करंट जो है आपको ये पकड़ के ही रखेगा। तो इसको थोड़ा ध्यान से ही इसका जब भी connection करेंगे तो थोड़ा केयरफुल रह के ही connection करें। तो इसको हम लोग अभी जो है कस देते हैं बढ़िया से, लूज connection नहीं होना चाहिए क्योंकि ये स्पार्क होगा, तो इसीलिए जो है बढ़िया से कस दिया जाए। और battery का केबल जो है वो हम लोग लगा चुके हैं, एक रेड और ब्लैक वाली जो आपको दिख रहा है ये battery में चला गया पॉजिटिव और नेगेटिव में। और inverter में जो है सोलर का केबल अब लोग हम लोग जो है अभी लगा दिए हैं। अब इस पे हम लोग जो है आउटपुट का केबल लगाएंगे जिससे हमारा लोड वगैरह सब चलेगा। तो अब यहाँ पे देख सकते हैं inverter जो है वो सोलर से चार्ज कर रहा है, battery का सिंबल जो है वो ऊपर की ओर जा रहा है, मतलब आपका अभी जो है सोलर से battery चार्ज हो रहा है। और inverter को करते हैं ऑन, तो ये रेड कलर वहाँ पे ऑन ऑफ का स्विच देखने को मिलता है, उसको अगर एक बार प्रेस करेंगे तो आपका inverter जो है ऑन हो जाएगा इस रेड कलर का स्विच को। और inverter जो है वो ऑन है। अब हम लोग इसका आउटपुट जोड़ते हैं तो इस inverter में जो है थ्री पिन टॉप लगेंगे। तो ये थ्री पिन टॉप जो है यहाँ पे पहले से इनका inverter system लगा हुआ था, वो टॉप जो है हम लोग यूज़ कर ले रहे हैं। तो इसको जो है हम लोग वायर को connection कर दिए, एक अर्थिंग है और एक मेन है।
तो यहाँ से ले लिया हम लोग केबल को, इसको हम लोग अब कर देते हैं टाइट। और फिर इससे हम लोग इसको जो है inverter का बैक साइड में थ्री पिन टॉप लगने का एक जगह है जहाँ से आउटपुट आपको लिखा हुआ देखने को मिल जाएगा, वहाँ पे आपको ये टॉप जो है लगा लेना है। फिर आपका inverter का जहाँ जहाँ connection होगा सारा जगह पे जो आपका करंट चला जाएगा और वहाँ से जो है आप अपने लाइट वगैरह, फ़ैन वगैरह आप या टीवी वगैरह जो है आप चला सकते हैं। तो इसका स्क्रू जो है अभी हम लोगों ने लगा दिया और टॉप भी जो है उस साइड कोने पे जो है लगा दिया। और ये सोलर का केबल है, पॉजिटिव और नेगेटिव। और इस साइड में जो आपको टॉप दिख रहा है ये यहाँ पे जो है आउटपुट यहाँ से निकलता है और ये नेगेटिव केबल है, battery पे चला जाएगा ये inverter से, और ये पॉजिटिव वाली है। और इधर में आपको जो है कूलिंग करने के लिए आपको inverter में एक फ़ैन देखने को मिल जाता है। और ये केबल जो है ये आप ग्रिड में दे सकते हैं, अगर आपका ग्रिड है तो ग्रिड से भी जो है आप अपने battery को चार्ज कर सकते हैं अगर सोलर काम नहीं कर रहा हो तब। और ये कूलिंग का फ़ैन है। तो हम लोगों ने जो है फाइनल connection कर दिए हैं। अब battery भी जो है हमारा connection हो गया। अब इस बोर्ड में connection देते हैं जो inverter से आउटपुट निकल के आया है। तो इस बोर्ड से जो है सारा जितने रूम का बल्ब और फैन है सब में इस बोर्ड से ही जो है करंट चला जाएगा। तो इस बोर्ड में हम लोग करते हैं अभी connection. तो इसको हम लोग जो है टाइट कर देते हैं और इसका स्क्रू वगैरह सारा कुछ जो है आप ध्यान से बढ़िया से टाइट कीजिएगा। अगर लूज connection होगा तो उस पर जो है आपका स्पार्क होने का चांसेस रहता है और शॉर्ट सर्किट से आग भी लग सकता है। तो ये सारा चीज़ का जो है आपको connection करते समय ध्यान देना होता है। और हमारा जो है connection हो गया। अब इस बोर्ड को हम लोग जो है टाइट कर देंगे। और ये inverter जो है दोस्तों 1500 वीए का है और ये आपको मार्केट में आठ से दस हज़ार में आपको जो है ये inverter मिल जाएगा। और battery जो है वो आपको सोलह से सत्रह हज़ार का बीच में आपको जो है battery मिल जाएगा। और देख सकते हैं अभी जो है ग्रिड सोलर से जो है अभी चार्ज कर रहा है battery को। और इस पर जो है अभी लोड नहीं है, ज़ीरो परसेंट लोड दिख रहा है। तो अभी हम लोग जो है अभी फ़ैन वगैरह को ऑन करेंगे तो लाइट जो है या इस रूम पे हम लोग टेस्ट कर रहे हैं तो इस रूम पे जो है लाइट जलने लगा।
और इस रूम का जो फ़ैन है वो आठ नौ साल से पड़े रहने के कारण फ़ैन जो है नहीं चल रहा है। तो यहाँ पे जितने भी inverter से connection किया हुआ था, सारा चीज़ जो है हम लोगों ने ट्रायल ले लिए हैं। तो इनका जो है ये system से पूरा चल रहा है, पूरा बिल्डिंग का लाइटिंग लोड जो है इसी एक किलो वाट का off grid solar system से चल रहा है। और दोस्तों video अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को दबा दे, ताकि मैं जो भी नए नए video अपलोड करूँ सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास आए। तो हम लोगों ने जो है ट्रायल ले लिए हैं। अब हम लोगों का टूल बॉक्स वगैरह सारा कुछ जो है समेट के हम लोग अब चलेंगे घर की ओर। तो आपको जो है बिल्डिंग भी दिखा देते हैं कि कोई कैसा बिल्डिंग है और कितना इस पर लोड चलने वाला है। तो हमारा solar panel जो है वो छत पे लग चुका है और ये पूरा बिल्डिंग है और इस बिल्डिंग में करीबन छः से सात रूम है और इस सात रूम में जो है एक फ़ैन है और एक एक बल्ब है या एक एक लाइट है। तो सातों रूम में जो है सात फ़ैन में connection नहीं दिया गया, चार फ़ैन में connection है सो inverter से और लाइटिंग का जो है वो सब में है। सो दोस्तों आज के लिए इतना ही, तो कल फिर मिलते हैं एक नए video में, तब तक के लिए बाय।